Hello guys, welcome back to my channel Trading Lens. तो चलिए कल के पांच स्टॉक के बारे में बात करते हैं जिस पे कल के दिन हम ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो फर्स्ट है हमारा Infosys. Infosys में देखोगे तो एक इसमें इस पॉइंट से रिजेक्शन आया था और फिर ये वाली जो इसने सेलिंग कैंडल बनाई थी आज उसके अंदर एक इनसाइड कैंडल बनाई है। तो इनसाइड कैंडल के बेसिस पे हम इसमें ट्रेड ले सकते हैं और जो हमारी सेलिंग पोजीशन होगी वो देख लेते हैं हम। हम इसमें दोनों चीज़ें कर सकते हैं। अगर ये नीचे की तरफ क्रॉस होगा तो हम उसमें बाइंग करेंगे और अगर ऊपर की तरफ क्रॉस होगी कैंडल तो हम उसमें सेलिंग कर सकते हैं। तो हम देख लेते हैं किस तरीके से इसमें ट्रेडिंग करनी है। तो अगर ये इस पॉइंट के नीचे अगर ये ओपन हो जाएगा तो हम एक इसमें सेलिंग की पोजीशन बनाएंगे और ये पॉइंट क्लोजिंग प्राइस से टेन पॉइंट है नीचे की तरफ। तो अगर इस पॉइंट के नीचे गैप डाउन खुलता है तभी हम इसमें सेलिंग की कोई भी पोजीशन बनाएंगे और उसमें जो हमारा एसएल बनेगा इस स्विंग का ये जो लो है ये बनेगा हमारा, तो ये ऑलमोस्ट टेन पॉइंट के आसपास तक का रहेगा। तो हमारा वन रेशो टू इसमें टारगेट बन जाएगा। और अगर ये इस पॉइंट के ऊपर, ये जो पॉइंट है हमारा, इस पॉइंट से फाइव या सिक्स पॉइंट ऊपर निकलता है, फ्लैट ओपनिंग दे के फाइव या सिक्स पॉइंट ऊपर निकल जाता है, तो हमारी ये ट्रेंड लाइन आ रही है इस पर वन आवरली कैंडल में बनाई है मैंने। तो अगर ये ये फ्लैट ओपनिंग दे के इसको क्रॉस कर देगा, फाइव या सिक्स पॉइंट निकल जाए बस ये जो क्लोजिंग प्राइस है इससे, तो हम इस पर फोर्टीन सेवेंटी फोर पे हम इसमें एक बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं और उसमें जो हमारा एसएल रहेगा सिर्फ सिक्स पॉइंट का रहेगा और हम उसके फेवर में ट्वेल्व टू फिफ्टीन रुपीज़ तक का ईजिली टारगेट अचीव कर सकते हैं। वो इस लेवल को या फिर इस लेवल को आके टेस्ट करने की कोशिश करेगा तो उसमें हमारा टारगेट ईजिली अचीव हो जाएगा। तो फर्स्ट टारगेट हमारा ये रहेगा जिसमें हमें वन रेशो टू मिल जाएगा। और नेक्स्ट है हमारा HDFC Bank. तो इसमें देखोगे तो वन डे के टाइम फ्रेम में आपको एक चीज़ दिखाता हूँ मैं। ये इस पॉइंट से कई बार रिजेक्शन ले चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे रिजेक्शन लिया था, यहाँ पे, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे। और इसने क्या किया है, आप यहाँ पे देखिए, इसने एक शार्प बाइंग मोमेंटम दिखाया, फिर हॉल्ट किया दो दिन और फिर आज ऊपर की तरफ इसने ब्रेकआउट दिया है। तो हम इसमें एक बाइंग की पोजीशन बनाएंगे, हम इसमें सेलिंग की कोई भी पोजीशन नहीं रहेगी हमारी इसमें। तो हम क्या करेंगे, जैसे ही ये इस पॉइंट को ब्रेक करेगा, क्योंकि इसने क्या किया है फोर्टीन हंड्रेड लेवल को ब्रेक कर दिया है जो कि एक राउंड नंबर है, तो फोर्टीन हंड्रेड सिक्स के ऊपर जैसे ही निकलेगा तो हम उसमें एट रुपीज़ का एसएल लगा के वन रेशो टू की ट्रेड एक बुक कर सकते हैं। और जो हमारा एसएल रहेगा वो इस पॉइंट के आसपास आएगा। तो हमारा ये जो स्विंग लो है ये हमारा एसएल हो जाएगा और जैसे ही इस सिक्स को क्रॉस करेगा तो हम उसमें एक बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं। और नेक्स्ट है हमारा Ashok Leyland. Ashok Leyland में भी एक बाइंग आई है आज, तो स्मॉलर टाइम फ्रेम में देख सकते हो आप, सॉरी वन डे के कैंडल में। इसमें आप देखेंगे चार दिन से एक सेलिंग मोमेंटम चल रहा था, फिर आज एक बाइंग मोमेंटम आया जो कि इसने लास्ट डे का प्रीवियस मोमेंटम था उसको फेड कर दिया और ऊपर की तरफ आके क्लोजिंग करी है। तो हम इसमें एक बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं।
जस्ट अ सेकंड, तो मैं आपको दिखा देता हूँ स्मॉलर टाइम फ्रेम में हमारी एंट्री किस तरीके से रहेगी वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे तो इसने क्या किया है, ये जो बाइंग मोमेंटम दिखाया है तो इसमें इस पॉइंट के नीचे ये गैप डाउन नहीं खुलना चाहिए। तो अगर ये खुलेगा गैप डाउन तो हम उस केस में अपनी ट्रेड इग्नोर कर देंगे इसमें। और जैसे ही ये फ्लैट ओपनिंग देके इस हाई को ब्रेक करेगा, मीन्स अगर ये वन फोर एट के ऊपर निकलेगा तो हम उसमें दो रुपये का या फिर वन पॉइंट फाइव रुपीज़ का एस एल लगा के एक उसमें बाइंग की ट्रेड ले सकते हैं। और जो हमारा उसमें टारगेट रहेगा वो वन रेशो टू के अकॉर्डिंग फोर और थ्री रुपीज़ तक का आप कंसीडर कर सकते हो। अगर आप वन पॉइंट फाइव का एस एल लगाओगे तो थ्री रुपीज़ आपका मैक्स टारगेट रहेगा और टू रुपीज़ का एस एल रहेगा तो आपका फोर रुपीज़ आप उसमें टारगेट ईजिली अचीव कर सकते हो। अगर ये फ्लैट ओपनिंग दे के ऊपर की तरफ निकलेगा तभी हम इसमें ट्रेडिंग करेंगे, अदरवाइज़ हम इसको इग्नोर कर देंगे। और नेक्स्ट है हमारा UBL. UBL में देखेंगे तो डेली टाइम फ्रेम में आपको एक चीज़ दिखेगी, ये देखिए इसने कैसी कैंडल बनाई है, यहाँ पे हैमर कैंडल है ये। तो हैमर कैंडल का मैंने आपको कल भी बताया था, अगर वो हैमर कैंडल बनाई है उसने तो वो क्रॉस होनी चाहिए ऊपर की तरफ, और अगर इन्वर्टेड हैमर बनाई है तो वो नीचे की तरफ क्रॉस होनी चाहिए। ओके, तो इसमें हम क्या करेंगे, अगर ये ऊपर की तरफ क्रॉस होगी तब तो हम इसमें बाइंग करेंगे, अदरवाइज़ हम इसमें सेलिंग करेंगे। तो सेलिंग किस पॉइंट पे करेंगे वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सेलिंग का एक ही पॉइंट है, ये जो लास्ट में इसने कैंडल बनाई है इसका फिफ्टी परसेंट फेड हो जाना चाहिए, मतलब फिफ्टी परसेंट नीचे ये ओपनिंग देनी चाहिए। तो इस पॉइंट के आसपास अगर ये ओपनिंग देगा तो हम इसको कंसिडर कर लेते हैं सेफ साइड लेके। सिक्सटीन थर्टी फाइव के नीचे अगर ये कैंडल अगर क्लोजिंग करेगा कोई भी, या फिर गैप डाउन खुलता है इस पॉइंट के नीचे, तभी हम इसमें एक सेलिंग की पोजीशन बनाएंगे। और जो हमारा एसएल रहेगा वो क्लोजिंग प्राइस का रहेगा और टारगेट इस पॉइंट तक का हम रख सकते हैं। ओके, जो मैक्सिमम टारगेट रहेगा वो हमारा। और अगर आपको बीच में वन रेशो टू मिलेगा तो उसमें बुक कर सकते हो, क्योंकि टेन रुपीज़ का एसएल है तो ट्वेंटी पॉइंट का आपको वन रेशो टू मिल जाएगा। और हम बाइंग एक ही केस में करेंगे जब ये फ्लैट ओपनिंग दे के इस पॉइंट को जब ये ब्रेक करेगा, तो ये हमारा पॉइंट आता है fifteen fifty sixteen fifty six के ऊपर अगर ये निकलता है तो हम उसमें एट रुपीज़ का एसएल लगा के एक वन रेशो टू की ट्रेड ले सकते हैं। और जो हमारा टारगेट रहेगा वो इस पॉइंट तक का रहेगा। ओके, और नेक्स्ट है हमारा Gail. Gail में देखेंगे तो आपको डेली टाइम फ्रेम में एक स्ट्रक्चर दिखेगा इसमें। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या किया इसने, एक बाइंग मोमेंटम दिखाया, नेक्स्ट डे सेलिंग आई, फिर बायर्स जो थे उसको उसी पॉइंट पे लेके आ गए ऊपर की तरफ। तो हम इसमें एक बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं और हम इसमें सेलिंग की भी पोजीशन बनाएंगे सिर्फ एक केस में। अगर ये जो इसने ये वाली जो कैंडल बनाई है डोजी टाइप की जो आपको दिख रही है, तो इसके इस पॉइंट के नीचे अगर ये ओपनिंग देगा तभी हम उसमें सेलिंग की पोजीशन बनाएंगे। तो हम उसको सेफ साइड लेके चलते हैं। तो फोर्टी फाइव पॉइंट टू के नीचे अगर ये निकलेगा तभी हम उसमें सेलिंग करेंगे और गैप डाउन खुल के इस पॉइंट के नीचे निकलना चाहिए, अदरवाइज़ हम इसको इग्नोर करेंगे। और हम इसमें बाइंग कर सकते हैं, अगर ये फ्लैट ओपनिंग दे के इस हाई को ब्रेक करेगा तो हम इसमें एक बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं और जो हमारा एसएल रहेगा इसके क्लोजिंग प्राइस का रहेगा उसमें, और वन रेशियो टू हम इसमें बुक कर सकते हैं। या फिर आपको ट्रेलिंग करते हुए आप चलना चाहते हो तो उसमें भी कर सकते हो, क्योंकि ये वन डे के कैंडल में देखोगे तो इस पॉइंट के आसपास है, ये देखिए यहाँ पे है, तो इस पॉइंट के आसपास इस पर कोई खास रेजिस्टेंस नहीं है, तो ये ईजिली 50 के ले-, लेवल को टेस्ट करने की कोशिश करेगा, या फिर 151 तक तो ये जाने की कोशिश ज़रूर करेगा इसको ब्रेकआउट देने के बाद ऊपर की तरफ। तो आप उस पर एक ट्रेडिंग कर सकते हो बाइंग की साइड में। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल trading Lens को सब्सक्राइब करें और भी ऐसी नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए। Thank you.